नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में 35 प्रस्तावों पर लगी मुहर। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में चल रही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। Hemant कैबिनेट ने कुल 35 प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगाई है। कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा विभिन्न विभागों के मंत्री भी मौजूद रहे। बैठक में Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर फैसला लिया गया, जिसमें 28 जुलाई से 4 अगस्त तक सत्र चलेगा। वहीं Jharkhand राज्य बंदोबस्त प्रारूप सेवा संवर्ग नियमावली को कैबिनेट की मंजूरी मिल गई। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में बिजली से संबंधित परियोजनाओं के लिए बड़ी राशि आवंटित की गई है। Hemant कैबिनेट की बैठक में ऊर्जा ऑगमेंटेशन स्कीम के तहत ट्रांसफार्मर के लिए इक्यासी करोड़ रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई। वहीं ऊर्जा सब स्टेशन हजारीबाग गोमिया संचरण लाइन के निर्माण के लिए भी राशि की स्वीकृति मिली है। इसमें Patratu super power thermal plant के उत्पादित बिजली को इक्कीस सौ सतहत्तर करोड़ की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है। Jharkhand में 14 जुलाई तक भारी बारिश। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज से 14 जुलाई तक राज्य के कई जिलों में भारी बारिश होने की उम्मीद है। मौसम विभाग के द्वारा बताया गया है कि अब तक सामान्य से 46 डिग्री कम बारिश हुई है। आने वाले समय में मानसून सक्रिय रहेगा। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी कर बताया है कि रामगढ़, बोकारो एवं Ranchi जिला में 12 जुलाई को भारी बारिश हो सकती है। वहीं विभाग के द्वारा बताया गया है कि राज्य में मानसून सक्रिय है, लेकिन पिछले साल की अपेक्षा अब तक सामान्य से कम बारिश हुई है। ऐसी संभावना जताया जा रहा है कि बंगाल की खाड़ी में होने वाला साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर Jharkhand में भी देखने को मिलेगा। आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, Jharkhand एवं उड़ीसा के हिस्से में अगले चार दिनों में भारी बारिश की चेतावनी है। जब Cm Hemant के सामने फूट फूट कर रोने लगी महिला। Jharkhand मंत्रालय में मंगलवार को अजीबोगरीब स्थिति देखने को मिली है। कैबिनेट की बैठक के बाद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन अन्य दिनों की तरह अपने आवास के लिए रवाना होने से पहले प्रोजेक्ट भवन पहुंचे। लोगों से मुलाकात कर जैसे ही अपनी गाड़ी पर बैठने लगे, एक महिला उनके सामने फूट फूट कर रोने लगी। अचानक इस तरह की स्थिति देख मुख्यमंत्री Hemant सोरेन खुद चौंक गए कि आखिर माजरा क्या है। बता दें, सीएम ने इस दौरान अपनी गाड़ी से पानी की बोतल निकालकर उसे पानी पीने को कहा और कारणों को जानने की कोशिश करने लगे। सीएम के बार बार पूछे जाने के बावजूद वो महिला रोती जा रही थी और समुचित कारण नहीं बता पा रही थी। इधर सीएम के सामने हो रहे इस तरह के वाकया को देख मीडिया कर्मियों का कैमरा भी उस महिला पर फोकस हो गया। बता दें, मुख्यमंत्री ने बगैर कारण समझे बुधवार को दिन के साढ़े ग्यारह बजे मुख्यमंत्री आवास पर आने की सलाह दी और समुचित न्याय का भरोसा दिया।
फायरिंग की वारदातों पर पुलिस मुख्यालय गंभीर। Ranchi में हाल के दिनों में हुई गोलीबारी की घटना को लेकर पुलिस मुख्यालय ने काफ़ी गंभीरता से लिया है। डीजीपी अजय कुमार सिंह ने राज्य के आला अधिकारियों के साथ बैठक की और कई दिशा निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा है कि शहर को सिर्फ थानेदारों के भरोसे नहीं छोड़े, एसपी डीएसपी भी फील्ड में निकले। बता दें, राजधानी Ranchi में हाल के दिनों में हुई गोलीबारी की घटनाओं को लेकर पुलिस मुख्यालय बेहद ही गंभीर है। मंगलवार की शाम डीजीपी ने हाल के दिनों में हुई गोलीबारी और हत्या की घटनाओं की समीक्षा करते हुए जिलों के अफसरों को यह निर्देश दिया है कि जल्द से जल्द अपराधियों पर नकेल कसे और घटना में शामिल अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाए। Ranchi में जमीन कारोबारी कमल भूषण के मैनेजर संजय कुमार सिंह की हत्या और कोयला कारोबारी रंजीत गुप्ता पर फायरिंग के केस को पुलिस मुख्यालय ने काफ़ी गंभीरता से लिया है। Ranchi पहुंची नौ सदस्यीय नीति आयोग की टीम। नीति आयोग की टीम मंगलवार को दोपहर करीब साढ़े चार बजे Ranchi एयरपोर्ट पहुंची। यहां पहुंचने के बाद नीति आयोग की टीम की तरफ से आए लोगों ने बताया कि Jharkhand में चल रही केंद्र की योजनाओं की राशि के भुगतान को लेकर चर्चा की जाएगी। इसके अलावा राज्य और केंद्र के बीच हुई आर्थिक समझौते सहित विभिन्न मुद्दों पर मुख्यमंत्री से चर्चा होगी। बता दें, नीति आयोग केंद्र और राज्य के बीच समन्वय स्थापित करने का काम भी करता है ताकि राज्यों को नियमानुसार केंद्र के द्वारा दी गई राशि मिल सके। नीति आयोग के स्पेशल एडवाइजर नीरज सिन्हा ने कहा है कि बुधवार को साढ़े बारह बजे मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बैठक होगी। बैठक में सभी विभागों के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी भी मौजूद रहेंगे। वहीं नीति आयोग के स्पेशल एडवाइजर नीरज सिन्हा ने कहा है कि राज्य सरकार के साथ यह पांचवी बैठक होने जा रही है। सेविका सहायिका के खाली पदों को भरने का निर्देश। Ranchi उपायुक्त Ranchi उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा द्वारा मंगलवार को जिला समाज कल्याण कार्यालय और बाल संरक्षण इकाई का निरीक्षण किया गया। उपायुक्त द्वारा कार्यालय में कार्यरत मानव बल एवं उनके द्वारा संपादित किए जा रहे कार्यों, विभाग द्वारा चलाई जा रही संबंधित योजनाओं की विस्तृत जानकारी लेते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने जिला समाज कल्याण और बाल संरक्षण इकाई के पदाधिकारियों और कर्मियों से उनके कार्यों एवं दायित्वों की जानकारी ली। उन्होंने कहा है कि सभी अपने कार्य एवं दायित्व का जिम्मेदारी पूर्वक ससमय निर्वहन करें ताकि जरूरतमंदों को लाभ मिल सके। उपायुक्त ने सभी कर्मियों की सेवा संपुष्टि से संबंधित आवश्यक प्रक्रिया ससमय पूरा करने के निर्देश दिए हैं। वहीं उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने जिला समाज कल्याण एवं बाल संरक्षण इकाई द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं की समीक्षा भी की है। अभिषेक झा को मिली नियमित जमानत, 10 जुलाई को पासपोर्ट किया था जमा। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सस्पेंड आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा को पीएमएलए के स्पेशल कोर्ट ने मंगलवार को नियमित जमानत दे दी है। कोर्ट ने एक एक लाख रुपए के निजी मुचलके पर नियमित जमानत प्रदान की है।
बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर अभिषेक झा ने पीएमएलए के विशेष कोर्ट में सरेंडर किया। इसके बाद कोर्ट से नियमित जमानत का आग्रह किया गया था। इस पर कोर्ट ने नियमित जमानत प्रदान की है। बता दें कि 5 जुलाई 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने बेटी के इलाज के लिए अभिषेक झा को सशर्त अग्रिम जमानत दी थी। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने अभिषेक झा को पीएमएलए के स्पेशल कोर्ट में सरेंडर करने को कहा था। यूसीसी को लेकर विधायक लोबिन ने Cm Hemant व बाबूलाल पर साधा निशाना। यूसीसी समान नागरिक संहिता को लेकर झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की चुप्पी पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि देश में यूसीसी लागू करने की तैयारी चल रही है। आदिवासी और अल्पसंख्यक संगठनों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है, लेकिन राज्य के मुखिया ने अब तक इसका विरोध नहीं जताया। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन व बाबूलाल मरांडी को इसका जोरदार विरोध करना चाहिए। विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा यूसीसी लाया जा रहा है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरना धर्म कोड की मांग की थी, लेकिन केंद्र सरकार ने इस पर कोई पहल नहीं की। जब यूसीसी लागू कर दिया जाएगा तो सरना धर्म कोड की मांग वैसे ही खत्म हो जाएगी। उन्होंने कहा है कि बेहद दुख है कि यूसीसी पर आदिवासी मुख्यमंत्री ने एक शब्द तक नहीं बोला है। विश्व जनसंख्या दिवस पर बोले स्वास्थ्य मंत्री, दो बच्चों की हो दुनिया। विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर राजधानी Ranchi के सभागार में आयोजित कार्यक्रम में शामिल Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि आज जिस तरीके से जनसंख्या बढ़ रही है वह चिंता का विषय है। इसका दुष्परिणाम अर्थव्यवस्था, ग्लोबल वार्मिंग, रोजगार आदि क्षेत्र में देखने लगा है। उन्होंने कहा कि प्रकृति के साथ जो हम छेड़छाड़ कर रहे हैं उससे भविष्य में बड़े संकट उत्पन्न होने जा रहे हैं। इस मौके पर जनसंख्या नियंत्रण को लेकर लोगों को जागरूक करने के लिए जागरूकता रथ को रवाना किया गया। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि समाज में दहेज उत्पीड़न और बेटी की चाहत में बेटियों की भ्रूण हत्या आदि के कारण आज देश में पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या कम है। कुवैत में रहेगी dumka की चार साल की मोसिका। dumka की चार साल की मोसिका काल्पनिक नाम अब अपने माता पिता के साथ कुवैत में रहेगी। उसे कुवैत में रहने वाले निसंतान दंपति ने गोद लिया है, जो मूल रूप से मुंबई महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। दत्तक ग्रहण संस्थान dumka के द्वारा दिया गया यह पहला इंटर कंट्री एडोप्शन है। यह dumka के उपायुक्त रविशंकर शुक्ला के प्रयासों से संभव हो पाया है। राजभवन के विश्वविद्यालय निरीक्षक संजीव राय ने Ranchi यूनिवर्सिटी का किया निरीक्षण। राजभवन के विश्वविद्यालय निरीक्षक संजीव राय ने मंगलवार को Ranchi विश्वविद्यालय के मोराबादी परिसर स्थित कई विभागों का निरीक्षण किया। निरीक्षण से पूर्व संजीव राय ने सुबह साढ़े दस बजे Ranchi विश्वविद्यालय मुख्यालय में कुलपति RU professor doctor Ajit Kumar Sinha एवं सभी वरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में कुलपति ने Ranchi विश्वविद्यालय में चल रहे विभिन्न रेगुलर वोकेशनल कोर्सों एवं सुविधाओं के बारे में जानकारी दी। राजभवन के विश्वविद्यालय निरीक्षक संजीव राय ने बैठक के बाद बेसिक साइंस कैंपस तथा मोराबादी परिसर स्थित कई विभागों का भ्रमण किया है।
Ranchi के बुड्डू में धान व्यापारी को गोली मारकर किया घायल। Ranchi जिला अंतर्गत बुड्डू में तीन अज्ञात अपराधियों ने धान व्यवसायी रोशन भगत को गोली मारकर घायल किया है। इस दौरान अपराधियों ने रुपए से भरे बक्से को लेकर फरार हो गए। गंभीर रूप से घायल व्यवसायी को राजधानी Ranchi के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। घटना की सूचना मिलते ही अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी बुड्डू अजय कुमार और थानेदार इंस्पेक्टर संजीव कुमार पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल में जुट गए। जानकारी के अनुसार बुड्डू थाना क्षेत्र के बंजारी बाजार के समीप मंगलवार की सुबह साढ़े नौ बजे तीन अज्ञात अपराधियों ने धान व्यापारी रोशन भगत को गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया है। झामुमो के हजारीबाग जिला अध्यक्ष पर दुष्कर्म के आरोप। एक महिला ने झामुमो के हजारीबाग जिला अध्यक्ष शंभूलाल यादव पर शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है। वहीं राजनेता ने शिकायतकर्ता पर पैसे ऐंठने की कोशिश करने का आरोप लगाते हुए खुद को फंसाए जाने का आरोप लगाया। महिला ने यादव के खिलाफ विष्णुगढ़ थाने में शिकायत दर्ज कराई है। महिला का आरोप है कि वह Ranchi दौरे के दौरान झामुमो के नेता से मिली थी। इसी बीच हजारीबाग के पुलिस अधीक्षक मनोज रतन चौथे ने कहा कि हमें महिला से शिकायत मिली थी। झामुमो नेता ने भी जवाबी शिकायत दर्ज कराई है। हम दोनों शिकायतों की जांच कर रहे हैं। वहीं पुलिस सूत्रों का कहना है कि दुष्कर्म की शिकायत दर्ज कराने के अलावा महिला ने यह भी आरोप लगाया है कि शंभूलाल यादव ने उस पर व्यापार में निवेश के लिए तीस लाख रुपए लेन देन का भी दबाव डाला। मानसिक रोगियों में सबसे अधिक शक की बीमारी के शिकार। मानसिक रोगियों में सबसे अधिक लोग शक की बीमारी से पीड़ित हैं। Ranchi के केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान में हर दिन ओपीडी में 400 के करीब मानसिक रोगी पहुंचते हैं। इनमें से 25 फीसदी से अधिक मतलब 100 के करीब मरीज इस लक्षण में पहुंचते हैं। मरीजों में ऐसा सिजोफ्रेनिया नामक बीमारी के कारण होता है। संस्थान के विशेषज्ञ मनोचिकित्सक डॉक्टर सुरेंद्र पलीवाल ने बताया है कि सिजोफ्रेनिया बहुत बड़ी समस्या है। कुल आबादी के करीब एक फीसदी मरीज में यह समस्या देखी जा रही है। ऐसे मरीज वास्तविकता से नाता खो देते हैं। ऐसे मरीज हमेशा शक से ही घिरे हुए रहते हैं। Jharkhand में 9000 पदों पर भर्ती। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ऑफिसर प्रतियोगिता परीक्षा जे I T O C E दो हज़ार तेईस के लिए योग्य व इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। JSSC की इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन की अंतिम तिथि 9 अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार आयोग की आधिकारिक website J S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें, JSSC 2023 के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी 15 अगस्त से 18 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। JSSC की इस भर्ती अभियान में कुल 900 से ज़्यादा पदों पर योग्य अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जानी है। इस परीक्षा के जरिए Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण पदाधिकारी के पद पर नियुक्ति होगी।
केंद्र सहयोग करे तो Jharkhand मछली का रिकॉर्ड उत्पादन करेगा। Jharkhand के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीकी ने कहा है कि Jharkhand में माइनिंग पिट में केज कल्चर की योजना में सकारात्मक नतीजे सामने आए हैं। राज्य में केज कल्चर को लगातार बढ़ावा दिया जा रहा है। वर्तमान में Jharkhand राज्य के अंदर पचहत्तर सौ से ज़्यादा केज लगाए गए हैं। भारत सरकार 2023-24 के लिए बावन सौ केज लगाने के लिए भेजे गए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी तो Jharkhand मछली का रिकॉर्ड उत्पादन करने में सक्षम है। तमिलनाडु के महाबलीपुरम में नेशनल फिश फार्मर्स डे पर आयोजित दो दिनी कार्यक्रम में अबू बकर सिद्दीकी ने Jharkhand में मत्स्य उत्पादन और संभावनाओं के संदर्भ में केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला के समक्ष कई जानकारी दी है। साहेबगंज में अवैध खनन मामले में ईडी की कार्रवाई तेज। साहेबगंज में एक हज़ार करोड़ के अवैध खनन मामले में आरोपियों पर ईडी ने अपना शिकंजा तेजी से कसना शुरू कर दिया है। अब ईडी पंकज मिश्रा समेत अवैध खनन के सभी आरोपियों की संपत्ति जब्त करने की कार्रवाई में जुट गई है। बता दें, Jharkhand के साहेबगंज जिले में हुए एक हज़ार करोड़ के अवैध खनन केस के सभी आरोपियों की संपत्ति जल्द जब्त की जाएगी। जिन आरोपियों की संपत्ति जब्त की जाएगी उनमें बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश, बच्चू यादव और दाहू यादव शामिल हैं। साहेबगंज में एक हज़ार करोड़ के अवैध खनन केस में बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश, बच्चू यादव, दाहू यादव समेत अन्य आरोपियों की संपत्ति जब्त जल्द होगी। ईडी की कार्रवाई के बाद यह संबंध में एडुकेटिंग अथॉरिटी ने आरोपियों से संपत्ति जब्ती के संबंध में पक्ष मांगा था। Ranchi से हैदराबाद के लिए दूसरी विमान सेवा शुरू। Jharkhand में राजधानी Ranchi से हैदराबाद के बीच अब दूसरा विमान भी उड़ान भरने को तैयार है। इंडिगो एयरलाइंस के द्वारा Ranchi हैदराबाद और हैदराबाद Ranchi की सेवा शुरू की गई है। हालाँकि इंडिगो की हैदराबाद Ranchi दिल्ली की सेवा पहले से ही जारी है। नई सेवा सप्ताह में तीन दिन यानी सोमवार, बुधवार व शुक्रवार को यात्रियों को उपलब्ध होगी। नया विमान रात साढ़े आठ बजे Ranchi एयरपोर्ट से उड़ान भरेगा। पूर्व में जारी Ranchi हैदराबाद विमान प्रतिदिन सुबह साढ़े ग्यारह बजे Ranchi एयरपोर्ट से उड़ान भर रहा है। बिहार पुलिस के हत्थे चढ़ा नक्सली डीपी यादव। Jharkhand के सीमावर्ती बिहार के जमुई जिले की पुलिस टीम ने देवघर के कुंडा थाना क्षेत्र के नक्सली देवेंद्र प्रसाद उर्फ डीपी यादव को गिरफ्तार किया है। डीपी यादव देवघर के कुंडा थाना क्षेत्र के हथगढ़ इलाके में घर बनाया है। बिहार पुलिस काफ़ी समय से उसकी तलाश में थी। वहां की टीम यहां गुप्त रूप से कैंप कर रही थी। इसी बीच पुलिस को उसके यहां मौजूद होने की खबर मिली। इसी सूचना पर छापेमारी कर उसे यहां से गिरफ्तार कर लिया गया। बताया जाता है कि डीपी यहां काफ़ी समय से नक्सली संगठन से जुड़ा हुआ है। वह नक्सलियों के फंड मैनेजमेंट का काम भी देखता है। बिहार पुलिस को उसके हथियार सप्लाई में भी हाथ होने की जानकारी है।
धनबाद के नाबालिग छात्रा मामले में शिक्षिका और प्रधानाध्यापक गिरफ्तार। Jharkhand के धनबाद जिले के तेतुलमारी स्थित संत जेवियर स्कूल की दसवीं की सत्रह वर्षीय छात्रा के आत्महत्या के मामले में तेतुलीमारी थाना की पुलिस ने मंगलवार को आरोपित शिक्षिका सिंधु झा और प्रधानाध्यापक आर के सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस दोनों को मंगलवार की ही शाम कोर्ट ले गई, जहां से उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। इन पर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगा है। बताते चले कि छात्रा सोमवार को बिंदी लगाकर स्कूल गई थी, जिसके चलते शिक्षिका भड़क गई और छात्रा को थप्पड़ जड़ दिया था। 28 जुलाई से विधानसभा का मानसून सत्र। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से 4 अगस्त 2023 तक आहूत है। मंगलवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand कैबिनेट की बैठक में इस पर मुहर लगी है। इस बैठक में कुल 35 प्रस्तावों पर सहमति बनी है। इस बैठक में डीवीसी कमांड एरिया में चार ग्रिड सब स्टेशन बनाने का प्रस्ताव भी पारित हुआ है। धन्यवाद।